netaji hajir ho, netaji hajir ho, netaji hajir ho।
SW24news के सभी दर्शकों का मैं स्वागत करता हूं। एक अंतराल के बाद एक बार फिर से हम शुरू करने जा रहे हैं आपका लोकप्रिय कार्यक्रम netaji hajir ho। कोरोना के इस दुर्दशा भरे दौर में हम ये कार्यक्रम आपके सामने लेकर के आए हैं और इस समय हम सभी की एक ही अभिलाषा है कि किसी भी प्रकार से ये कोरोना पेंडेमिक जो है इससे हमें मुक्ति मिले और फिर से हमारा देश, हमारा निमाड़ फिर से खुशहाल हो। लेकिन इस खुशहाली और आज कोरोना के महामारी में जो भी प्रबंधन है वो पूरा शासन और प्रशासन के हाथों में है। उन्हीं के प्रयास जो हैं हमें इस कोरोना से मुक्ति दिला सकते हैं। लेकिन ज़रूरी ये भी है कि हम शासन प्रशासन के निर्देशों का पालन करें। आज हम khargone जिले में और निमाड़ क्षेत्र में जो कोरोना की स्थिति है, जो प्रबंधन के द्वारा कार्य किए जा रहे हैं और कब तक आखिरकार हम इस महामारी से मुक्त हो सकते हैं, क्या प्रयास किए जा रहे हैं, इन सभी विषयों पर हमारे साथ चर्चा के लिए उपस्थित हैं आपके लोकप्रिय चेहरे और khargone के लोकप्रिय विधायक ravi joshiji. मैं रवि जी आपका इस कार्यक्रम में स्वागत करता हूं।
धन्यवाद।
दो लाख तिहत्तर हज़ार आठ सौ दस देश में तेज़ी से बढ़ते कोरोना के आंकड़े, khargone जिले में आठ हज़ार से ज़्यादा कोरोना संक्रमित, एक सौ चौंतीस लोग अभी तक काल के गाल में समा चुके हैं। प्रबंधन बैठकों पर बैठकें करते जा रहा है, लेकिन फिर भी khargone जिले में जो कोरोना है वो काबू में नहीं आ रहा है, क्या कारण है?
khargone जिले में जो जिला निमाड़ अंचल जो है इंदौर से लगा हुआ होने की वजह से इंदौर में महामारी थी। हमारे यहाँ के अधिकांश आम जनता अपने व्यापार व्यवसाय और इंदौर से स्वास्थ्य सेवाओं के मामले में जुड़ी होने से इंदौर की के कारण यहाँ निमाड़ में ये बीमारी ज़्यादा बढ़ी है। पीछे हम देखें तो महाराष्ट्र से सीमा लगी हुई है, कई लोग मजदूर लोग मजदूरी को बाहर गए, इस वजह से यहाँ निमाड़ अंचल में भी कोरोना की महामारी जो तेज़ी से बढ़ी है। लेकिन पिछले दो दिनों में कुछ हद तक उस पर हम कंट्रोल करने में कामयाब हो रहे हैं, कामयाब होने की ओर अग्रसर हो रहे हैं। हमारा प्रयास होगा कि हम तेज़ी से उस बीमारी पे काबू करें और लोगों को सही समय पे सही इलाज देने का भरसक प्रयास करेंगे तो निश्चित ही हम काबू कर लेंगे।
आ, ये आपने सही बात कही कि हमारा जो जिला है एक तरफ मध्यप्रदेश से और दूसरी तरफ जो इंदौर सर्वाधिक संक्रमित अभी फ़िलहाल में ज़िलों में है प्रदेश में, उनसे कहीं ना कहीं मरीजों का जो है यहाँ पर सर्कुलेशन हो रहा है और उससे संख्या बढ़ रही है, लेकिन उसके बावजूद भी अभी हम khargone जिले में जो बैठकों के दौर चल रहे हैं क्राइसिस कमेटी के, आप भी उसमें एक प्रमुख भूमिका निभा रहे हैं, उन बैठकों में ये देखा जा रहा है कि वो मुख्य रूप से ऑक्सीजन और रेमडेसिविर इनको लेकर ही चर्चा की जा रही है, जबकि 722 के लगभग अभी भी मरीज जो हैं स्थिर हैं khargone जिले में। लेकिन बताया जा रहा है कि जो बेड हैं, जो ऑक्सीजन युक्त बेड हैं, उनकी संख्या अभी भी ज़िले में कम है। तो इन पर क्यों नहीं विचार करा किया जा रहा है, क्यों नहीं बेड बढ़ाए जा रहे हैं, क्यों नहीं प्राइवेट हॉस्पिटल से उनका अधिग्रहण किया जा रहा है?
निश्चित ही आपका बोलना सही है कि जिस चीज़ की कमी होती है उसी पे चर्चा होती है। ऑक्सीजन की सबसे ज़्यादा कमी है। इस वक्त कल हमने देखा कि दोपहर में तीन बजे जिला चिकित्सालय के अंदर जनरल बेड्स पे ऑक्सीजन ड्राई हो चुकी थी, केवल आईसीयू के अंदर ऑक्सीजन थी। रात को 11 से 12 बजे के लगभग ऑक्सीजन पीथमपुर से आई, मरीजों को उपलब्ध कराई। रेमडेसिविर इंजेक्शन पे आपने कहा केवल इन दो विषय पे चर्चा होती है, इन दो विषयों पे चर्चा नहीं होती। आपदा प्रबंधन में कई और विषय भी होते हैं कोरोना की महामारी को लेकर जिन पे चर्चा होती है। जैसे निमाड़ कृषि प्रधान जिला है, निमाड़ के अधिकांश लोग खेती पे आधारित हैं। खेती का समय, खेती की तैयारी का समय भी आ गया है। हम लोगों ने आपदा प्रबंधन में सोमवार से आज से किसान से संबंधित ऐसी दुकानें जो बीज उपलब्ध कराने की है, खाद उपलब्ध कराने की है, मशीनरी से संबंधित है, इन दुकानों का संचालन के लिए 12 से 4 बजे तक का समय भी तय किया है, ताकि किसान आने वाली फसल से दूर न हो। वो लेट अगर हो जाएगा तो फसल प्रभावित होगी और किसान कमज़ोर होगा। हम ये भी चाहते हैं कि कोरोना का की महामारी के दौर में किसान दुखी न हो, किसान को उसकी समय से चीज़ मिलती रहे। ऑक्सीजन पर अधिकांश इसलिए चर्चा करना होती है कि कोरोना काल एक वर्ष पूर्व से चल रहा है, लेकिन हमारी सरकारें जागी नहीं कि ऑक्सीजन प्लांट लगा दे। अब आज ऑक्सीजन प्लांट लगाने की बात कर रहे हैं। आज हमको किसी भी रूप में महाराष्ट्र और गुजरात से ऑक्सीजन पर मध्य प्रदेश को आधारित रहना होता है। अभी पहली खेप इंदौर के अंदर छत्तीसगढ़ से आई थी, अभी कल ही गुजरात से एक लाट और आया है। हमारे यहाँ निरंतर ऑक्सीजन हम सरकारी अस्पताल और प्राइवेट अस्पतालों में उपलब्ध करवा रहे हैं। कहीं सुबह बहुत पहुंचती है तो कभी किसी अस्पताल में शाम तक पहुंचती है। ऑक्सीजन की उपलब्धता कराना हमारी आवश्यकता इसलिए है कि मरीज ऑक्सीजन के अभाव में तड़प रहे। हम तड़पते हुए हमारी जनता को नहीं देख सकते। रेमडेसिविर इसलिए लगाए जा रहा है कि उसको इन्फेक्शन बढ़ रहा है, तो इन्फेक्शन को रोकने के लिए आज दोनों चीज़ की क्राइसिस है, आज दोनों चीज़ों का संकट है, इसलिए आपदा प्रबंधन में अधिकांश बात रेमडेसिविर इंजेक्शन और ऑक्सीजन पे होती है।
रवि जी, मेरा फिर वही वापस दोबारा आपसे सवाल है कि अभी तक ये जो बेड है, जो जिसको हम वेंटिलेटर कह सकते हैं या जिसको ऑक्सीजन युक्त हम सर्व सुविधा संपन्न कोरोना के लिए एक बेड होता है, उन बेड की संख्या आज भी जिले में कम है, तो इनको क्यों नहीं बढ़ाया जा रहा है?
मेरा यही आप आपके
आ, मैं आपको फिर से रोकना चाहूँगा, जिस समय आप दमोह के दौरे पर थे उस समय अस्पताल की ये व्यवस्थाएं देखी गई थी कि कुछ कोरोना के मरीज बेड पर थे तो कुछ मरीज नीचे थे।
हमारे अस्पताल की क्षमता से अधिक मरीज उस अस्पताल में जिला चिकित्सालय में भर्ती है, लेकिन हमने अभी अभी परसों के दिन पैंतालीस लाख सत्तर हजार रुपए की राशि जिला चिकित्सालय को ऑक्सीजन और रेमडेसिविर उपलब्ध कराने के लिए दी है। अगर हमको वहाँ लगता है कि आवश्यकता पलंगों की और ऑक्सीजन बेड की लगेगी तो उस कमी को भी हम निश्चित ही जल्दी दूर करेंगे।
आ, आपने बहुत अच्छा बताया और मैं पूछने ही वाला था आपसे ये सवाल। मध्य प्रदेश के आप ऐसे पहले विधायक हैं जिन्होंने 45 लाख रुपए की एक बड़ी राशि कोरोना मरीजों के उपचार के लिए दी है, उसके लिए मैं आपको बधाई और साधुवाद भी देता हूं। क्या ये इंसानियत पूरे मध्य प्रदेश के विधायकों में या खरगोन जिले के विधायकों में नहीं जागृत हो सकी हो सकती जिससे एक बड़ा ग्रैंड टोटल, एक बड़ा फंड बने और व्यवस्थित रूप से कोरोना मरीजों के उपचार के लिए संसाधनों को जुटाया जा सके?
हमारे ज़िले में जितनी आवश्यकता होगी हमारे सारे विधायक मिल के देंगे। जैसा आपने बताया कि मध्यप्रदेश में सर्वाधिक राशि जिस दिन मैंने दी उस दिन मेरी थी। मेरे बाद हमारे देपालपुर के विधायक साथी हैं भाई विशाल पटेल जी, उन्होंने ढाई करोड़ रुपए के लगभग वो राशि देपालपुर में कोविड सेंटर नहीं है इसके लिए दी। हमारे यहाँ जिला चिकित्सालय बहुत बड़ा है,
शुरुआत वो आप ही से हुई थी।
धन्यवाद उसके लिए। लेकिन ये जनता का पैसा है, जनता के लिए, जनता के समय के लिए, जनता की संकट के समय अगर हम नहीं देंगे तो हम दुर्भाग्यशाली हैं। हम सौभाग्यशाली हैं कि ऐसे समय हम दमोह में थे, उस वक्त भी हमने पाँच लाख रुपए की राशि ऑक्सीजन के लिए दमोह से जारी करी, तत्काल यहाँ कलेक्टर से चर्चा करी और पत्र मेल किया। उसके बाद आए दूसरे दिन आपदा प्रबंधन में हमने लाखों रुपए इसलिए जिला चिकित्सालय को दिया और जिला चिकित्सालय को स्पष्ट निर्देश दिए कि पैसे केवल ऑक्सीजन सिलेंडरों के लिए, जनता के लिए ऑक्सीजन उपलब्ध हो उसके लिए, रेमडेसिविर इंजेक्शन के लिए, ये दो ही काम में लगे। आज सबसे बड़ा संकट इसका है। इस पैसे से आप मास्क, सैनिटाइजर नहीं खरीदे, नहीं तो दो रुपए की चीज़ दस रुपए में खरीदेंगे और बाकी चीज़ें नहीं खरीदे जो कोरोना बीमारी के बाद आए आए और धूल खाती रहे। आज हमारा पैसा जनता के काम आए, हमारी ऐसी अपेक्षा थी और हमने इसीलिए उस पत्र में स्पष्ट लिखा कि यह सब तीन से चार दिन के अंदर इस चीज़ की खरीदी होकर जनता को काम में आना चाहिए।
आ, सचमुच रवि जी, आपने परदेश में रहते हुए भी अपने घर वालों का पूरा ध्यान रखा और आपने 10 लाख रुपए की राशि जो स्वीकृत की थी उसका यहाँ उपयोग भी किया गया और अभी हाल ही में आपने 45 लाख की राशि भी की भी स्वीकृति दी है। एक अभिभावक के बतौर आपके जो कार्य किए गए, ये khargone जिले ही, khargone शहर ही नहीं, khargone जिले के लिए भी काफ़ी सहयोगी रहा है। और एक अभिभावक होने के नाते मैं आपसे एक सवाल और पूछना चाहूँगा कि इन दिनों जो बड़ी तादाद में मौतें हो रही हैं, वैसे khargone जिले में इतनी ज़्यादा संख्या नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी जो मौतें हो रही हैं, कई परिवार ऐसे हैं जिन्होंने अपनी गाढ़ी पसीने की कमाई कोरोना के इलाज में खर्च कर दी है और जब शमशान घाट पे वो जाते हैं तो अंतिम संस्कार का पैसा उनके पास नहीं होता। तो क्या एक अभिभावक के नाते आप जिला कलेक्टर से या प्रशासन से कोई ऐसी अपील करेंगे कि ताकि वहाँ पे निःशुल्क रूप से जो गरीब परिवार है उनको अंतिम संस्कार की सामग्री उपलब्ध हो सके?
निश्चित ही कोरोना बीमारी ऐसी कि जिसमें बुजुर्ग, नौजवान सभी इसके चक्रव्यूह में फंस रहे हैं और कई लोग स्वास्थ्य सुविधाओं के अभाव कहो, व्यवस्थाओं के अभाव कहो, या वो इलाज में लेट होने, लेट हो जाने की वजह से उसमें तकलीफ बड़ी है और कई बुजुर्ग और कई नौजवान हमने पिछले दिनों खोए हैं। लेकिन आपने जैसा बताया, अंतिम संस्कार में लकड़ी के लिए उसके पास पैसे नहीं होते हैं, गरीब लोगों के लिए शासन व्यवस्था करे। निश्चित ही आपदा प्रबंधन की बैठक में हम जिला कलेक्टर और जिला प्रशासन से इस विषय को जो पुरजोर तरीके से उठाएंगे और देखेंगे कि आपदा प्रबंधन और जिला प्रशासन इस व्यवस्था को करता है तो ठीक, नहीं तो हम khargone के जरूरतमंद लोगों के लिए लकड़ी और कंडे की व्यवस्था भी निःशुल्क करेंगे।
हाँ, रवि जी, आज हम आपसे ज़्यादातर वही सवाल कर रहे हैं जो क्षेत्र के लोग पूछ रहे हैं। हम इसको राष्ट्रीय स्तर पर नहीं ले जाना चाहते, हम इसको प्रदेश के स्तर पर भी नहीं ले जाना चाहते, हम सिर्फ इसको khargone जिले या khargone विधानसभा या khargone शहर के स्तर पर ही आपसे चर्चा करना चाहेंगे, क्योंकि ये जो हम कार्यक्रम कर रहे हैं इसमें जो आपके जवाब हैं वो कहीं ना कहीं उन हजारों लाखों लोगों तक पहुंचेंगे जो कि आपके इन जवाबों को सुनना चाहते हैं, जो बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं कि उनके अभिभावक के रूप में आप उनको वो सभी सहयोग का वचन दें जिसकी वो उम्मीद कर रहे हैं। लेकिन मैं ये देख रहा हूँ कि इस कोरोना महामारी में भी राजनीति जो है वो कहीं ना कहीं अपना असर दिखा रही है। जिस प्रकार से आज आपने बताया कि 45 लाख रुपए की आपने घोषणा की, क्या प्रदेश सरकार आगे बढ़ करके ऐसा कुछ नहीं कर सकती?
सब कर सकती है। जब एक वर्ष पूर्व कोरोना आ चुका था तो शिवराज सिंह जी ने उसके प्रबंधन की कोई व्यवस्था नहीं करी। बेडों की, ऑक्सीजन बेडों की, आईसीयू बेडों की, ऑक्सीजन प्लांट की किसी प्रकार मध्यप्रदेश में मैं राजनीति नहीं करना चाहता तो भी एक बात बोल देना चाहता हूँ कि जो लोग आरोप लगाते हैं कि कांग्रेस ने सत्तर के दौर में उस सत्तर साल की जो व्यवस्थाएं थी केवल वही काम आ रही है। योगी जी उस संजय गांधी अस्पताल में भर्ती है, देखें उनके द्वारा कोई अस्पताल निर्मित की नहीं किया गया। इस राजनीति के झगड़े में न पड़े। हम शहर नहीं, हम हमारी विधानसभा नहीं, हम संपूर्ण निमाड़ अंचल के पूरे निमाड़ अंचल के चारों जिले, विशेषकर प्रदेश में कहीं भी कोई आदमी अगर हमको आवाज़ लगाता है कि हमारे को ये व्यवस्था है तो हम उसकी व्यवस्था में हमारे साथियों के माध्यम से, उसको इलाज के माध्यम से, जो सहयोग के माध्यम से जो सहयोग कर सकते हैं वो करने के लिए तैयार हैं।
रवि जी, अभी जो आपदा प्रबंधन समिति की बैठक हो रही है और khargone जिले में शांति समिति या बहुत प्रकार की ऐसी समितियां बनी हैं, इन अवसरों पे वो सारी समितियां जो शासन के द्वारा विभिन्न अवसरों के लिए बनाई जाती हैं, एक तरह से कई समितियां ऐसी जिनमें सड़ांध मारने लगे वो लोग ना कुछ काम करते हैं ना वो आज सड़कों पे नज़र आ रहे हैं। मैं इसीलिए ये शब्द का उपयोग कर रहा हूँ क्योंकि khargone शहर की जनता उन चेहरों को देखना चाहती है अपने बीच कि इस दुविधा के दौर में वो हमारे सिर पर हाथ रखने आते हैं, हमारे कंधे पर सहयोग का हाथ रखने आते हैं या नहीं। तो मैं कह रहा हूँ कि आखिर ये समितियाँ कब तक यूं ही चलती रहेंगी?
नहीं, ये जो समितियां हैं, समिति के आपदा प्रबंधन की परसों की बैठक में हमारे युवा साथी, युवा उद्योगपति दो लोगों ने, अर्पित बनकर ने पांच ऑक्सीजन की मशीनें प्रशासन को सौंपी। भाई तिलोक डंडीर जी ने भी कोई घोषणा करी है। तो मैंने उसके बाद जब ये अपनी 45 लाख रुपए की राशि का जिक्र किया, उसके बाद जिला प्रशासन से निवेदन किया कि जो आपदा प्रबंधन के सदस्य हैं वो एक-एक मशीन अपनी तरफ से जिला चिकित्सालय को दान करें। और मैं इसके बाद एक कदम बढ़ते हुए बोल रहा हूँ कि khargone और गोगावां उप स्वास्थ्य केंद्रों पर भी, जहाँ खर, khargone जी के अंदर गोगावां और ऊन दो उप स्वास्थ्य केंद्र हैं, यहाँ पर भी जो आवश्यकता होगी हम चर्चा करके, अधिकारियों से चर्चा करके वहाँ पे भी दो-दो मशीन, ऑक्सीजन मशीनें भिजवाने की व्यवस्था करेंगे, ताकि ज़रूरत वहाँ आदमी को एकदम इमरजेंसी पड़े तो 15 से 17-18 किलोमीटर दूर आने के बजाय उसको वहाँ कुछ राहत हो, उसके बाद हम khargone जिला चिकित्सालय तक उसको भेजें।
बहुत ही अच्छे विचार हैं आपको और निसंदेह अगर कोरोना को हमको रोकना है तो इसी प्रकार से हमें इसी लाइन पे आगे बढ़ना होगा ताकि हम कोरोना पेंडेमिक पे कहीं ना कहीं का, काबू पा सकें। और क्षेत्र की जनता के बहुत सारे सवाल हैं जो हम रवि जी से करेंगे, लेकिन फिलहाल वक्त एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद ये चर्चा यूं ही जारी रहे जारी रहेगी। देखते रहिए S W twenty four news Madhya Pradesh.
Hello friends, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।
netaji hajir ho, netaji hajir ho, netaji hajir ho.
Netaji hajir ho कार्यक्रम में S W twenty four news Madhyapradesh के सभी दर्शकों का एक बार फिर से हम स्वागत करते हैं। इस समय हम चर्चा कर रहे हैं khargone क्षेत्र के लोकप्रिय विधायक ravi joshiji से कोरोना महामारी को लेकर जो स्थानीय स्तर पे जो भी व्यवस्थाएं की जा रही हैं, जो प्रबंध किए जा रहे हैं, जो आम जनता की सुविधा के लिए यहाँ पे व्यवस्थाएं जुटाई जा रही हैं, उनको लेकर हम चर्चा कर रहे हैं। और जैसा कि आपको पता होगा कि मध्यप्रदेश में सबसे पहले उन्होंने 45 लाख रुपए की राशि कोरोना प्रबंधन के लिए स्वीकृत की और उसके बाद ये सिलसिला शुरू हुआ। और एक दूसरे विधायक जो कि प्रदेश के ही हैं, उन्होंने तकरीबन 2 करोड़ रुपए की हेल्प की। लेकिन इस शुरुआत के लिए हम एक बार फिर से ravi joshiji को साधुवाद देते हैं। रवि जी, khargone जिले में जो इस समय जो पीसीआर टेस्ट हो रहे हैं, जो घर घर पहुंच के जो जांच की जा रही है, उसमें शिकायत ये आ रही है कि कई आंगनवाड़ी कार्यकर्ता हैं जिनके पास ना तो वो टेस्ट के किट हैं, ना ही कोई संसाधन है। वो सिर्फ ये पता कर रहे हैं कि आपके यहाँ सर्दी खांसी है या नहीं, और इसको लेकर कई लोग छुपा रहे हैं, पूरी तरह से जानकारी नहीं दे रहे हैं कि उनके यहाँ पे कोई इस प्रकार के मरीज है भी या नहीं।
देखो, शासकीय टीमें एएनएम घर घर वार्डों में, प्रत्येक वार्डों में जा रही है। मैंने परसों ही जिला चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर सरल को बोला कि जो टीमें आपकी जा रही है, जो जनता के बीच जाएगी, तो उस टीम की व्यवस्था भी हो, वो टीम कहीं बीमार ना हो जाए, ठीक है, उस टीम को भी किट दें और घरों तक जो किट भेज सकते हैं वो किट हम स्वास्थ्य सुविधाओं की किट दें, ताकि न तो हमारा स्टाफ बीमार हो न जनता बीमार हो। जनता को अगर माइनर लेवल पे सर्दी खांसी छोटे लेवल पे है तो वो व्यवस्था भी हम उसके घर दे देंगे, तो बाजार में नहीं आएगा, वो मेडिसिन लेगा और आराम करके अपना स्वस्थ रहेगा।
जहाँ तक मैंने टेस्ट की जो बात की, बताया जा रहा है कि 750 टेस्ट प्रतिदिन khargone जिले में किए जा रहे हैं, लेकिन हम जब सैंपल्स की बात करते हैं तो काफ़ी किसी किसी दिन ऐसा रहता है कि वो 750 से कम सैंपल्स देखने में आते हैं, जो बुलेटिन जारी होते हैं उन्हीं में। तो आखिर सच्चाई क्या है और फिलहाल की जो स्थिति है उसमें अगर 750 टेस्ट हो भी रहे हैं तो इसको 1000 से ऊपर ले जाने की आवश्यकता है, तो क्या इसके लिए भी कोई प्रयास किए जा रहे हैं?
हमने पिछले दिनों परसों के दिन जब आपदा प्रबंधन की बैठक हुई थी, उसमें भी टेस्ट को लेके जोर दिया, टीकाकरण को लेके जोर दिया कि टीकाकरण का अभियान हमारा केंद्रों के अलावा हम वार्ड लेवल पे ले जाएं, अधिकतर लोगों को टीके लगे और जो केंद्र सरकार की गाइडलाइन है कि 45 वर्ष निर्धारित करिए, उससे कम लोगों को टीका नहीं लगाए। मेरा निवेदन है टीके को हम फ्री करें, ज़्यादा से ज़्यादा टीके लगे और घर घर जाके हम हमारी टीमें टीका लगाए, इस ओर जोर देंगे तो निश्चित ही टीकाकरण होगा और टीकाकरण होगा तो हम कोरोना से लड़ पाएंगे।
मैं फिर से अपना एक सवाल को दोहराना चाहूँगा, जो हम कोरोना केयर के लिए जो भी बेड वगैरह की व्यवस्था कर रहे हैं, अतिरिक्त व्यवस्था कर रहे हैं, तो फिलहाल में जैसे एक प्राइवेट स्कूल है उसको कोरोना केयर सेंटर बनाया गया है जहाँ पर की जांच की जा रही, प्रारंभिक जांच।
khargone में और भी ऐसी बड़ी स्कूलें हैं जिनको अगर कभी अधिग्रहित किया जाता है तो उन्हें एक ही स्थान पर लगभग 500 बेड उपलब्ध हो सकते हैं, जिससे ना तो डॉक्टरों की भागदौड़ होगी और ना ही दूसरी समस्याएं पैदा हो सकेगी।
आपदा प्रबंधन की जो अगली बैठक होने जा रही है उसमें इस पे ही चर्चा करेंगे। हम अन्य समाजों की धार्मिक व्यवस्थाएं जहाँ बड़े-बड़े हाल हैं, जहाँ सामाजिक स्तर के बड़े-बड़े हाल हैं, उन हालों में भी हम कोविड सेंटर के रूप में केंद्र चालू करने का प्रयास करेंगे। हमारे पास सबसे बड़ी स्टाफ की कमी होगी, लेकिन हम जो प्राइवेट नर्सिंग होम हैं, प्राइवेट नर्सिंग कॉलेजेस हैं, उनसे भी स्टाफ हम जिला प्रशासन के माध्यम से उनसे मांगेंगे और ये बड़े-बड़े सेंटर पे कोविड केयर सेंटर बनाकर लोगों को राहत देने का प्रयास करेंगे।
देखिए, कोरोना की ये जो भयानक महामारी फैली हुई है, इस समय ये एक समय है हमें याद करने का कि कहाँ कुछ हम भूल गए, कहाँ कुछ हमने कुछ जो आवश्यकताएं थी उनको ज़्यादा जोर से पूरे पराक्रम से नहीं किया। कमलनाथ जी के कार्यकाल में khargone ज़िले को एक मेडिकल कॉलेज की प्राप्ति हुई थी। आज देखा जा रहा है कि khargone ज़िले में डॉक्टर्स की कमी है। अगर ये मेडिकल कॉलेज उस समय बनना शुरू हो जाता और कुछ समय में ये प्रारंभ हो जाता तो आज इस ज़िले को एक बहुत बड़ी संजीवनी मिलती उस मेडिकल कॉलेज के रूप में। तो क्या कारण रहे कि ये मेडिकल कॉलेज होते होते रुक गया और इस बार बजट में भी उसका उल्लेख नहीं है?
देखो, ये विपदा का समय है, राजनीति का समय नहीं है। मेडिकल कॉलेज, लोगों ने मेरे को उस दौर में कहा कि साहब वो महेश्वर में मेडिकल कॉलेज आ रहा, आपको इस बात का विरोध करना चाहिए, khargone में आए। मैं कहा कोई दे रहा है और कोई ले रहा है। लेने वाला आज हमारी 140 किलोमीटर दूर इंदौर मेडिकल कॉलेज से दूरी है, खंडवा मेडिकल कॉलेज से हमारी 90 किलोमीटर दूरी है। तो 40 किलोमीटर दूर पे मेडिकल कॉलेज मिल रहा था, तो खुशी मेरे को इस बात की थी कि कम से कम हमको 140 और 90 के बजाय मात्र 40 किलोमीटर पर सुविधा मिलेगी। वो सुविधा किसी कारण से वंचित हुई, इसकी राजनीति में हम न पड़े, लेकिन हमको वो सुविधा मिलती तो निश्चित ही khargone में बड़ी फैकल्टी मिलती, बड़े डॉक्टर्स उपलब्ध होते और शानदार शानदार बड़े बड़े विभागों के बड़े बड़े डॉक्टर होते, तो इस आपदा के समय हमको काम आते और आपदा के समय हम पूरी ताकत से लड़ पाते। आज नहीं लड़ पा रहे हैं तो हम पुरानी बातों पर न जाएं, ये पुरानी बातें और समय आएगा जब करेंगे।
लेकिन रवि जी, आज वो वो व्यवस्था तो है, वो तो संजीवनी होती कोरोना के लिए। आज वहाँ पे कम से कम आप ये मान लीजिए पचास डॉक्टर्स की एक टीम होती जो आज इस ज़िले को अपनी सेवाएं देती, सुविधाएं देती।
अब वो मैं यही बोल रहा हूँ ना कि अब उस चीज़ों पे हम न जाएं। आज हम क्या अच्छी फैसिलिटी दे सकते हैं, क्या व्यवस्थाएं दे सकते हैं, जो कमियां उस कमियों को कैसे दूर कर सकते हैं इस आपदा के समय आप आपदा प्रबंधन के माध्यम से, और हम अपने निजी व्यक्तिगत शहर की जनता के सहयोग से इस लड़ाई को कैसे लड़ सकते हैं और जनता को राहत दे सकते हैं। ये केवल नगर और ज़िले की बात नहीं है, पूरे हमारे प्रदेश की बात है, पूरे निमाड़ अंचल की बात है, पूरे क्षेत्र की बात है। हम सब मिलकर इस लड़ाई को लड़े और कोरोना पे विजय पाए, ये हमारा प्रयास होना चाहिए।
आपके जो भी प्रयास रहे हैं इस महामारी के दौरान में, उसको लेकर के व्हाट्सएप ग्रुप और सोशल मीडिया जो है वो आपको बार बार धन्यवाद दे रहा है और काफ़ी सराहनीय प्रयास रहे हैं। khargone शहर के जो एन जी ओज़ हैं, जो सामाजिक संस्थाएं, कुछ वो भी खड़ी हुई हैं। जैसे अभी फ़िलहाल में ही एक संस्था है जिसने कि अंतिम संस्कार स्थल पर वाटर बॉटल निःशुल्क देने की एक उन्होंने अपनी तरफ से पहल की है और आपने भी कहा कि प्रबंधन समिति की तरफ से हम अंतिम संस्कार के लिए काफ़ी वहाँ पे जो सुविधाएं हैं गरीब लोगों के लिए वो उपलब्ध कराएंगे। तो क्या और कि, किसी प्रकार की और भी कोई ऐसी व्यवस्थाएं हैं जो आप इस शहर के लिए, ज़िले के लिए करने जा रहे हैं?
मैं मैं दो चीज़ आपको स्पष्ट कर दूं। मैं गरीब शब्द नहीं बोला, ज़रूरतमंद बोला, ठीक है। पैसे वाला भी होगा लेकिन उस वक्त अगर उसको ज़रूरत है तो हम उसके साथ खड़े हैं। जो ज़रूरतमंद जैसी जिसको आवश्यकता होगी वैसी हम मदद करेंगे। दूसरा, आपने कहा कि 45 लाख रुपए दिए, लोगों ने बहुत बधाई दी, ये दिया। मैं बधाई का पात्र नहीं हूँ, ये मेरा फ़र्ज था, मेरा कर्तव्य था, ये काम मेरे को करना था। मैं khargone में न रहते हुए भी जब मेरे को मालूम पड़ा था, मैं दमोह में था सात दिवस पूर्व, मैंने वहीं से एक पत्र जारी किया था। दमोह से आने के बाद दूसरे दिन आपदा प्रबंधन की बैठक बुलवाई। बैठक में जो आवश्यक लगा वो हमने जिला प्रशासन के लिए दिया और जिला प्रशासन, जिला चिकित्सालय, स्वास्थ्य सेवाएं और जनता को जो लगेगा वो हम देंगे। भरसक पूरी कोशिश करेंगे कि जनता को इस आपदा के समय अकेला न छोड़ें। उस संकट के समय हम पूरी जनता के साथ खड़े हैं। जनता को किसी प्रकार की कोई कमी, जनता को स्वास्थ्य सुविधाओं में या किसी प्रकार की और कमियों से लड़ना न पड़े, हम जनता के साथ खड़े रहेंगे।
रवि जी, जो कोरोना का पहला जो स्ट्रेंज आया था उसमें उसको संभालने में लगभग तीन से साढ़े तीन माह लगे थे। ये जो दूसरा स्ट्रेंज आया, दूसरी लहर आई है, इसमें करीब पंद्रह बदलाव विशेषज्ञ बोलते हैं अभी तक उस वायरस में हो चुके हैं और ये माना जा रहा है कि अगले सौ दिन और लगेंगे इसको कंट्रोल करने में या इसका प्रभाव कम होने में। तो इस तीन महीने के लिए क्या व्यवस्थाएं होगी, क्योंकि अभी तो ये माना जा रहा है कि मरीजों की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है।
देखो आप, मैं आपको बता दूं, कोरोना बीमारी से कोई भली भांति परिचित नहीं है। न विज्ञान अपना चैलेंज कर पा रहा है, न ज्योतिष शास्त्र अपना चैलेंज कर पा रहा है कि ये कब तक चलेगी, कब किसका लेवल बढ़ेगा, कब घटेगा, कब समाप्त होगी। पिछले वर्ष कोरोना महामारी आई, आपने बताया साढ़े तीन महीने में लेवल में आए, साढ़े तीन महीने में नहीं लेवल में आए। इसका, इसके दुष्परिणाम इतने खतरनाक है कि पीढ़ी दर पीढ़ी भुगतना पड़ेंगे। मैं आपको फिर कह रहा हूँ, कोरोना में कई लोगों की आर्थिक स्थिति इतनी चरमरा गई है। लोग, आपने देखा कि सब होते हुए भी सैकड़ों किलोमीटर पैदल चल रहे हैं। मैं आज एक समाचार पढ़ रहा था कि पूना से कुछ मजदूर बैतूल के लिए पैदल निकले, चार सौ किलोमीटर के सफ़र में 200 किलोमीटर वो साधन से चले हैं, दो किलोमीटर पैदल चले हैं और बाकी का 400 किलोमीटर का सफ़र उनको बैतूल तक पैदल पूरा करना है। तो ये हाहाकार मच रहा है। ऐसी हाहाकार की स्थिति में हम जनता के साथ खड़े हैं। जनता को जो सुविधा, व्यवस्था और इलाज की हम दे सकते हैं वो देने का प्रयास करेंगे। मैं पुनः आपसे निवेदन करता हूं कि इस कोरोना महामारी में आपके माध्यम से भी जनता से मैं अपील करना चाहता हूं कि जो शासन की एक गाइडलाइन है उसका हम पालन करें, मास्क लगा के बाहर निकलें, ज़रूरी हो तो जाएं। हम हमारे परिवार को सुरक्षित रखना चाहते हैं तो हम स्वयं कोशिश करें कि हम बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं हो, केवल दवाई और आवश्यक चीज़ नहीं लेना हो, जब तक बाहर न जाएं। हम सुरक्षित रहेंगे तो हमारा परिवार सुरक्षित रहेगा और हमारा हमारा परिवार सुरक्षित रहेगा तो हमारा शहर और हमारा ज़िला सुरक्षित रहेगा। हमारा प्रयास ये होना चाहिए कि हम सुरक्षित रहें।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका रवि जी, आज आपने हमारे साथ चर्चा की और आपने उन सारे सवालों का जवाब दिया जो आम जनता सुनना चाह रही थी, जिस चीज़ को लेकर के वो परेशान थी कि आखिर ये व्यवस्थाएं कहाँ से होगी या संसाधन कहाँ से जुटेंगे, लेकिन आपने एक अभिभावक के रूप में उन सारे सवालों का जवाब दिया, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और जैसा कि आपने पूरी चर्चा के दौरान सुना कि ये सारी समस्याएं जो कोरोना के कारण क्रिएट हुई हैं, कोरोना के कारण हमको जिनसे दो चार होना पड़ रहा है, उससे निपटने के लिए शासन और प्रशासन पूरी तरह से प्रतिबद्ध है और जनप्रतिनिधियों की जो भूमिका होना चाहिए उस भूमिका को लेकर आज हम चर्चा कर रहे थे khargone के विधायक ravi joshiji से, जिन्होंने 45 लाख रुपए की राशि तो ठीक ही ठीक है, लेकिन उन्होंने अपने आप को पूरी तरह से समर्पित किया है लोगों की मदद के लिए और साथ ही उन्होंने कई ऐसी चीज़ें हैं जिनको लेकर के आपदा प्रबंधन कमेटी की बैठक में हल करने की भी बात कही है। आने वाले कार्यक्रम में हम कोरोना को लेकर और भी चर्चा करेंगे। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। नमस्कार।
netaji hajir ho, netaji hajir ho, netaji hajir ho।